हेलो ब्यूरिफो बीबो वेल्किम चू लगनो लोकिल्स आज हम बात करने वाले हैं इंडिया की बन अफ द बैस्ट इलेक्ट्रिक के बारे में जो की सुजाता की तरफ से आती है अभी तक आपने सुजाता का Mixer Grinder सुना होगा और Mixer Grinder की काफी तारीफे सुनी होगी बड़ अब समय आ गया है सुजाता की नए प्रोड़क्ट को इंटरूस करने के लिए जो कि है सुजाता की Electric Kettle सुझाता कि यह electric kettle 1.5 liter capacity में आती है और 1500 watt में आती है उसी के साथ साथ इसमें काफी धिर साने नई features हैं जो कि आज इस वीडियो में हम complete discuss करेंगे अगर आप box packaging देखिए तो काफी attractive box packaging है और अगर इसमें color combination देखिए तो यहाँ पर आपका favorite black addition में आती है जो कि काफी जादा सुन्दर लगता है अभी तक हमने market में जो kettle देखी है या तो हैवल्स की बहुत अच्छी kettle देखी है या तो फिर prestige के कुछ नए models आपने देख रखे होंगे बट अगर अब ही मैं आपको बता दूँ कि quality के हिसाब से features के हिसाब से यह kettle काफी जादा improve कर दी गई है और आज हम discuss करने वाले हैं यह सारे features इसी वीडियो में तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले है अगर इस box को हम open करेंगे तो हमें क्या-क्या चीज़े मिलती है सबसे पहले हमें कुछ इस टाइप से warranty card मिलेगा जिसमें company दो साल की warranty हमें देती है उसी के सासर फिर हमें यहाँ पे यह code देखने के लिए मिलेगा जो कि हर electric kettle का होता है code की quality मुझे काफी जादा improve और अच्छी लगी उसी के सासर यहाँ पे यह code में यहाँ पे एक दिया हुआ है कि यहाँ पे इसको फसा देंगे तो code बराबर तरीके से किसी मेज में अराम से बैट लेगा और इधर से उधर मूव नहीं करेगा तो यहाँ पे कुछ reverse लगी हुई है जिसकी वज़े से code मूव नहीं होता और एक तरह में चिपक जाता है और यहाँ पे हमें यहाँ पे 5 amp का plug मिलेगा जो कि हर तरीके के plug में चल जाता है इसी के साथ साथ हमें एक सबसे important चीज है वो मिलेगी यह वाली kettle अब पहली बार इसका मैं पूरा design और shape आपको reveal करने वाला हूँ तो तयार रहिएगा तो चलिए सबसे पहले आपको दिखाते हैं तो जाता की 1.5 वीडर की नई launch kettle जो की इसके black edition में आई है अगर मैं इसका first look आपको दिखाऊँ तो यह काफी ज़दा improved look है साथी साथी आती है काफी सुन्दर matte finishing में यह जो उपर की glossy finishing है काफी attractive लगती है और अगर आपका interior थोड़ा सा black touch में है तो यह आपके घर के interior से match भी कर जाएगी उसी के साथ साथ यह complete flawless black और matte finishing में आती है जिसकी gloss बहुत थादर rich और royal लगती है उसी के साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे सुजाता का मारका देखने के लिए मिल जाएगा और साथी साथ इसमें सबसे improved चीज है कि company ने 2 years की जो warranty दी है वो इसकी home service में दी है घर पे आके इसका engineer इसको सही कर देगा within 2 years बस कहीं से damage नहीं होनी चाहिए इसी के साथ साथ इसके handle की quality भी मुझे काफी बैतर लगी और काफी बड़ा handle दिया है जिसमें अगर आपके हाँ चोटे हैं बड़े हैं उसे साथ से आप काफी अच्छी तरीके से grip कर सकते हैं जनरली आपको अगर इस टाइप की kettle देखिए तो इसमें सिर्फ auto cut देखने के लिए मिलता है बट यहां पे इसके ढखकन को operate करने के लिए भी आपको एक यहां पे button मिलेगा जिसको आप प्रेस करेंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से यह open हो जाएगा फिर से मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से open होगा तो यहां से आप इसको बस से से कर देंगे और यह open हो जाएगा तो चलिए अब समय आ गया है कि इसके complete features के बारे में बताने का तो यह वाली जो kettle है यह double walled kettle है जिसमें बाहर की तरफ से आपको shock proof layering मिलती है black color की और इसके अंदर की तरफ से 100% 304 ग्रेट यहां पर दिया हुआ है और यहां पर 1.5 लीटर maximum amount भी mention किया गया है कि आपको आसानी हो जाए इसको यूज करने में अंदर की तरफ से एक point में और discuss करूँगा आप बिल्कुल नीचे की तरफ देख रहे होंगे जड़ा से मैं आपको दिखा देता हूँ इस kettle में जब आप नीचे की तरफ यहां पर ध्यान देंगे तो अंदर की तरफ आप यह देखिए कि अंदर की तरफ इसमें कहीं भी joint नहीं दिया है जिसको हम कहते हैं joint less kettle काफी सारी kettle में नीचे की तरफ joint होता है जिसकी वज़े से उनकी pricing कम रहती है और काफी cheap quality ही होती है यहां पर आपको अंदर की तरफ से joint less मिलता है जिसकी वज़े से इसको clean करना असान है और इसमें गंदगी फसेगी नहीं और एक सबसे बड़ा point है लोग चाहते हैं कि 100% पानी हो, soup हो, maggie हो कोई भी चीज हम इसमें बनाएं तो 100% steel का surface रहे तो यहां पर धकन में भी आपको complete jointless steel का support मिल जाता है, जिसकी वज़े से जब भी इसमें कोई भी चीज हम cook करेंगे, तो यहां पर stillness steel में बनेगा, साथी साथ यहां पर आपको जो nozzle दी है, जो notch दी है, वो भी उपर की तरह से curved करके दी हुई है, जैसे क्या यह देख पा रहे होंगे, यह भी एक काफी improved touch द साधिया की इस तरीके से अगर आप इसको open करेंगे तो यह open हो जाएगा, और यहां भी दिया होता है इसका auto cut, यह देखे नीचे की तरफ से अब आपको देखेगा, यह इसका auto cut दिया हुआ है, जिसमें आप easily इसको operate कर पाएंगे, साधी साथ नीचे की तरह से cordless system दिया है, और मैं आपको बता दूँ, यह बाकी company से जादा improve और अच्छी quality में मुझे लगता है, साधी साथ से इसको आप इसके उपर इस तरीके से लगा दीजे, और आपकी kettle तयार है, चाहिए है, और भी चीज़े soft करने के लिए, अपने आप बनाने के लिए, साधी साथ अब बात गई है, इसकी pricing की, तो चलिए अब इसकी pricing की बात करते हैं, company ने इसको हम लोग को, इसकी जैसे MRP के बात करता हूं, तो MRP company ने 2970 की दी है, पर इसकी लगबख market में जो इसकी pricing आएगी, लगबख 1500 से लेके 1700 रुपीस के बीच में रहेगी, जो कि एक काफी किफांती price है, औ इस वीडियो की नीचे description box में हमने भाई link दे रखे हैं, तो वहाँ से आप इसको काफी कमदाम पे purchase कर पाएंगे, अभी offer भी चल रहा है, तो जरूर ग्राब करिएगा इस टाइप के kettle को, और obvious ही बात है कि अगर ये दो महीने पहले launch होती, तो इसकी demand और भी जादा होती, ब और साथी साथ, अगर कोई भी doubt होता है किसी products related, तो उस वीडियो के नीचे description box में आप हमसे contact कर सकते हैं, आप हमें message कर सकते हैं, तो हम ज़रूर कोशिश करेंगे कि एक relevant answer के साथ आपको solution दे सकें, तो आज की video के लिए इतना ही रखते हैं, thank you so much, keep supporting us.